हम भारत के इस सिस्टम में कुत्ते की मौत मरने के लिए यहाँ रहना नहीं चाहते। हम जाके इजराइल में बसेंगे क्योंकि भारत इस्लाम के जिहाद से कभी नहीं लड़ेगा। हम सारे लोग भारत छोड़ना चाहते हैं, इजराइल जाना चाहते हैं। जब युद्ध का समय होगा हम उनके साथ लड़ेंगे। हम इस कुत्ते की मौत को मरते मरते बहुत परेशान हो गए हैं। इजराइल के सैनिकों के कलेजे निकालकर खाए गए। हम वहाँ इजराइल में रहकर उनके साथ इस्लाम के जिहाद को मिटाना चाहते हैं।
भारत में यति नरसिंहानंद सरस्वती जी महाराज जैसे लोगों को कुत्ते की मौत मारा जा रहा है, इसलिए अब वो भारत को छोड़ना चाहते हैं, भारत में नहीं रहना चाहते, इजराइल जाना चाहते हैं। कल ही उन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर वीडियो जारी करके बताया था कि देखिए, मैंने ये पत्र लिखा है अपने शिष्यों के रक्त से। किसको पत्र लिखा? इजराइल के प्रधानमंत्री जी को उन्होंने पत्र लिखा और उसमें दरख्वास्त की कि जिस बीमारी से तुम लड़ रहे हो, जिस कैंसर से जो तुम लड़ रहे हो, इजराइल आजकल जो लड़ रहा है, उसी के साथ हम लड़ना चाहते हैं, क्योंकि उसी बीमारी से हमारा देश हजारों चौदह सौ सालों से तक लगातार लड़ता रहा है। इसी पत्र को इजराइल की एम्बेसी में अधिकारियों को थमाने के लिए और रिक्वेस्ट ऑफिशियली करने के लिए कि हमें भारत से छोड़कर इजराइल में बसने के लिए जगह दी जाए, आज महाशय जी अपने शिष्यों के साथ यसिन यति नरसिंहानंद सरस्वती जी महाराज दिल्ली पहुंचे। इजराइल एम्बेसी में जा रहे थे, पुलिस ने इनको रोक लिया, नहीं जाने दिया, डिटेन इनको कर लिया गया। ये वो पत्थर देना चाहते थे। वहाँ पर मीडिया वालों ने इनको रोका और इनके वक्तव्य जानने की कोशिश की कि भाई आप इजराइल क्यों जाना चाहते हैं, इस देश की जनता को तो पता होना चाहिए कि आपका इजराइल जाने का वास्तव में मकसद क्या है। तो जो जो शब्द इन्होंने बोले और उनका तथ्यात्मक रूप से जांच करेंगे तो आप नहीं पाएंगे कि इतनी क्रूरता जितना ये प्रदर्शित कर रहे हैं कि वहाँ पर की गई होगी। और जो मानवता के नज़रिए से हमने कहा कि दोनों चीज़ों को हम लगातार देखते आ रहे हैं, फ़िलिस्तीन और इजराइल के बीच में जो महाघमासान ये लगातार चल रहा है, फ़िलिस्तीन को उसकी जगह मिलनी चाहिए। दोनों देशों को एक मंच पर बैठकर सुलह करनी चाहिए। किसी भी तरह के एक भी आदमी की अगर हानि होती है तो वो मानवता के लिए शर्मसार करने वाली बात होती है। ये दोनों तरफ हो रहा है, कोई कम नहीं है इसमें। अपने अपने जो भी बड़े बड़े देश हैं उनको सबको दोनों देशों को साथ में ले आकर एक टेबल पर बैठाकर शांति बहाल करनी चाहिए। पर इसी बीच यति नरसिंहानंद सरस्वती जैसे लोग हैं जो चाहते हैं कि लगातार ये युद्ध चलता रहे, ये तब तक चलता रहे जब तक हर एक मुसलमान इस धरती से ख़त्म नहीं हो जाए। ऐसे लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है आजकल, इंटरनेशनल राजनीति हो गई है। नेतन्याहू ने भी यही तरीका अपना लिया है जो यहाँ पर चल रहा है।
जिस संयोजित तरीके से चुनाव में भारतीय जनता पार्टी बढ़ रही है, नहीं चाहते ये लोग कि एक दिन के लिए भी नफरत का माहौल इस देश से गायब हो। बाकायदा जिन जिन शब्दों का इस्तेमाल किया जब इनको डिटेन किया गया कि किस लिए मैं इजराइल जाना चाहता हूँ, वहाँ के जो जिहादी हैं फ़िलिस्तीन के, हमास के, उन्होंने जिस तरह से इजराइल के ऊपर जो अत्याचार किया है वो उनका व्याख्यान इन्होंने किया। उस साइड के नहीं दिख रहे, जो इजराइल फ़िलिस्तीन के बच्चों और महिलाओं पर कर रहा है वो इनको नहीं दिख रहे, उनका दिख गया, ऑपोजिट दिख गया। क्या कहा इन्होंने वो बताना चाहूँगा आपकी कि इजराइल के निर्दोष लोग जो अब इन अरब के जो लुटेरे हैं, अरब के लुटेरे मतलब सारे मुसलमान गिनवा दिए इन्होंने जो मिडिल ईस्ट वाले लोग हैं, जिस तरह से एक एक साल के बच्चों को मार के उनके सिरों के साथ फुटबॉल खेला जा रहा है, ये इन्होंने कहा है। फौजी महिलाओं को नग्न करके लाशों के साथ बलात्कार किया जा रहा है, इजराइल के फौजियों का दिल निकाल करके उसको खाया जा रहा है। ये ये आरोप इन्होंने लगाए कि ये वहाँ पर इजराइल के लोगों के साथ हुआ। सुनिए,
हम इजराइल के जो निर्दोष लोग इन अरब के लुटेरों ने मारे हैं, जिस तरह से वहाँ एक एक साल के बच्चों को मार के उनके सिरों को काट के फुटबॉल खेली गई है, जिस तरह से इजराइल की फौजी महिलाओं को के साथ नग्न करके लाशों के साथ बलात्कार किया गया है, जिस तरह से वहाँ इजराइल के फौजियों का सीना निकाल के खाया गया है, दिल निकाल के खाया गया है, भारत ने ये घटनाएँ हज़ार साल तक देखी है हमने।
इन्होंने साफ कहा कि जो आज इजराइल झेल रहा है ये कभी ना कभी भारत ने भी झेले हैं, हज़ार साल तक, चौदह सौ साल तक झेले हैं। भारत में इसी तरह का जुल्म आगे आने वाले समय में होने वाला है, इसलिए इससे पहले ही हम भारत को छोड़कर इजराइल में बसना चाहते हैं। जिस तरह का सात तारीख को, सात अक्टूबर को जो घटनाक्रम हुआ था, इजराइल के ऊपर आक्रमण किया गया, उसी तरह का आक्रमण आगे आने वाले समय में ये मुस्लिम लोग भारत में भी हिंदुओं के ऊपर करने वाले हैं। यहाँ की बहुसंख्यक आबादी जो दिखाई दे रही है आजकल हिंदुओं की, उनकी महिलाओं के साथ, उनके अलग-अलग कैटेगरी के लोग हैं, उनके साथ यही अत्याचार होने वाला है जो इन्होंने अभी ऊपर गिनवाया था। इनके लफ्ज़ बाण सुन लीजिए किस तरह के इन्होंने कहा कि यहाँ के हिंदू तो उठ के खड़े होंगे ही नहीं।
और हम ये चाहते हैं कि भारत सरकार, इजराइल की सरकार हमें इजराइल में बसने की जगह दे। हम जाके इजराइल में बसेंगे क्योंकि भारत इस्लाम के जिहाद से कभी नहीं लड़ेगा। यहाँ हम धीरे धीरे सब मारे जाने वाले हैं। यहाँ धीरे धीरे यहाँ मुस्लिम जनसंख्या ऐसे बढ़ेगी और हमारे साथ यही होगा जो इजराइल में सात तारीख को हुआ है। इससे पहले हम लोग इजराइल जाना चाहते हैं, हम भारत छोड़ना चाहते हैं, हम सारे लोग भारत छोड़ना चाहते हैं, इजराइल जाना चाहते हैं। यही कहने के लिए हम इजराइल एम्बेसी जा रहे थे।
आगे भाई साहब इन्होंने बिल्कुल जोर देकर कहा कि मैं व्यक्तिगत तौर पर अपने शिष्यों के साथ यहाँ पर आया हूँ, प्ले कार्ड भी लेकर आए थे कि मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्रधानमंत्री जो है इजराइल के नेतन्याहू साहब, वो मुझे इजराइल में बसने के लिए जगह दें, क्योंकि हिंदुस्तान में हम कुत्ते की मौत मारे जा रहे हैं, एमपी में कुत्ते की मौत मारे जा रहे हैं, मध्य प्रदेश में, दिल्ली में मारे जा रहे हैं, यूपी में मारे जा रहे हैं और आगे भी ऐसे ही मारे जाते रहेंगे। यहाँ कोई भी सरकार आएगी वो मुसलमानों को पोषित करती रहेगी, इस्लाम को पोषित करती रहेगी। इसलिए मैं इजराइल जाकर वहाँ से इस्लाम इसको मानने वाले लोग जितने भी जिहादी लोग हैं उनको इस बीमारी को ख़त्म करना चाहता हूँ।
हम उनके कानूनों का पालन करते हुए उनके साथ रहेंगे। जब युद्ध का समय होगा हम उनके साथ लड़ेंगे और जब युद्ध का समय नहीं होगा तब हम इजराइल के विकास में योगदान देंगे। हम भारत के इस सिस्टम में कुत्ते की मौत मरने के लिए यहाँ रहना नहीं चाहते। भारत में कोई भी सरकार यहाँ आएगी, केवल वो मुसलमानों को और इस्लाम को ही पोषित करेगी और यहाँ यही होता रहेगा। हम हर जगह यूपी में कुत्ते की मौत मर रहे हैं, मध्य प्रदेश में कुत्ते की मौत मर रहे हैं, दिल्ली में कुत्ते की मौत मर रहे हैं। हम इस कुत्ते की मौत को मरते मरते बहुत परेशान हो गए हैं। हम वहां जाना चाहते हैं जहां वास्तव में लोग इस बीमारी से लड़ रहे हैं।
यही सारी बातें इन्होंने चिट्ठी में लिखी थी, जो चिट्ठी इन्होंने अपने शिष्यों के रक्त से लिखी थी। तमाम ये बातें उसमें राइटिंग में इन्होंने लिखी है और इजराइल एम्बेसी में आज ये गए थे, वहाँ पर इन्होंने पहुँचाना चाहता था। भाई साहब, नहीं जाएंगे ये इजराइल। अगर इजराइल के लोग, इजराइल के प्रधानमंत्री स्पेशल एक विमान भी भेज दें तो कोई इनको ढूंढ नहीं पाएगा कि ये कहाँ गए। अगर सशर्त इनसे आज ये लिखवा लिया जाए कि अगर आप भारत छोड़ के इजराइल जाते हैं तो आपको वापस आने का, भारत वापस आने का मौका नहीं दिया जाएगा, आपको इजराइल में रहना ही पड़ेगा, तो भाई साहब इन्हें चाहे गंदे नाले में घुसकर रहना पड़े, ये वहाँ भी रहेगा और इसी देश में रहेगा और छुप के रहेगा। बाकायदा ऑफिशियली वहाँ पर इनको इजराइल में जाने का निमंत्रण इस शर्त पर आ गया। तो हमारे देश में भी कई लोग हैं जो नफ़रत से परेशान हैं, इनकी अनर्गल बातों से उनका दिमाग हमेशा फटता रहता है। समाज की शांति के दुश्मन ये लोग हैं, वैमनस्य फैलाते रहते हैं। जिन लोगों को इनकी असल जो छवि है और इनका मकसद जो पता है, वो बाकायदा भाई साहब इनको इजराइल पहुंचा भी देंगे अगर इनको भारत सरकार नहीं पहुंचाती है। नेपाल के रास्ते इनको विमान में बैठा कर इजराइल पहुंचाया जा सकता है। ये खुद भी जाना चाहे तो अपना वीज़ा बनवा लें, कौन मना कर रहा है इनको जाने के लिए। ये पर इनको क्या करना है, जितने भी ये इसी कैटेगरी के लोग हैं, मैं पहले भी आपको बताया था, कोई मज़ार तोड़ने वाला, कोई लव जिहाद के नाम पर लड़ने वाला, कोई गोरक्षा के नाम पर लड़ने वाला, भाई साहब चोला ओढ़े रखते हैं धर्म का, गोरक्षा का, लव जिहाद का, पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे, सोशल मीडिया पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे, मीडिया के सामने ज़रूर आएंगे। इनका मकसद ही यही होता है कि जो आडंबर हम रच रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे, हमारी छवि बने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ये लगे कि हाँ हिंदुत्व के लड़ने के लिए सरकार में कोई ना कोई तो खड़ा ही है, लव जिहाद के नाम पर खड़ा हो रहा है। खरोच अगर मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति के ऊपर आरोप है कि उसने खरोच मार दी है किसी व्यक्ति, हिंदू समुदाय के लड़के को, तो भाई साहब उसको ये प्रदर्शित करेंगे कि मुस्लिम समुदाय के लड़के ने तो हिंदू समुदाय के लड़के के गला काट दिया है और उसके साथ फुटबॉल खेल रहे हैं। हमेशा से इनकी किसी भी बात को उठाकर देख लेना, एक इंसिडेंट हुई होगी किसी भी मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति ने कर दी तो उसको ये कहेंगे ये जिहादियों ने यहाँ पर अब ऐलान कर दिया है कि हथियार उठाने हैं, जिहाद यहाँ पर करना है। अलग अलग तरह के प्रोपेगेंडा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, रिसर्च की जा रही है बाकायदा कि कौन सा टॉपिक को लेकर हम तांडव करें, नफरत फैलाएँ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोगों के अंदर नफरत बसे, मुस्लिम समुदाय के लोगों को घर से बाहर निकलने के लिए ही सोचना पड़े, ऐसा ये लोग माहौल बनाना चाहते हैं। जाइए इसराइल, किसने रोका है? यहाँ तो कुत्ते की मौत मर रहे हो तुम लोग, खुद कह रहे हैं ना, पहले भी मर रहे थे, यूपी में मर रहे हैं, एमपी में मर रहे हैं, दिल्ली में मर रहे हैं, हर जगह कुत्ते की मौत मर रहे हैं। पर स्थिति क्या है आप सबको पता है, कुत्ते की मौत की कौन मर रहा है कौन नहीं मर रहा है। जय श्री राम का नारा लगाकर, लव जिहाद के नाम पर, गोरक्षा के नाम पर आप लोगों को मौत के घाट उतार देते हो, लिंचिंग कर देते हो। मुझे बताइए, पिछले छः महीने के घटनाक्रम उठा लीजिए, किस समुदाय की लिंचिंग ज़्यादा हुई है? ज़्यादा क्या, जिस तरह से सरकार में देखने को मिलता है कि सब कुछ विपक्ष के ऊपर ही ईडी बीडी सब कुछ होता है, ऐसे ही जितनी भी मॉब लिंचिंग की आप घटनाएं उठाकर देखेंगे, सारी की सारी एक समुदाय के लोग ही पीड़ित मिलेंगे, विशेष समुदाय के लोग ही पीड़ित मिलेंगे। अभी रिसेंट का घटनाक्रम है भाई, इकबाल का जयपुर में देखा होगा किस तरह से मार डाला, और यही ठेकेदार फिर पंचायत करके अपना मुंह लेकर सामने आ गए और कहने लगे कि आत्मरक्षा में लोगों ने जो है कुछ मार दिया होगा, थोड़ा बहुत मार दिया होगा इकबाल को, और वो मर गए। आत्मरक्षा में किया था, इसके लिए उनके ऊपर केस दर्ज नहीं होना चाहिए। उससे पहले केला खाने के आरोप में, चोरी के आरोप में दिल्ली के जो उत्तर पूर्वी दिल्ली, वहाँ पर एक लड़के को मंदिर से उसने प्रसाद उठा लिया था या चोरी का आरोप लगाकर खंबे से बांधकर, पेड़ से बांधकर हाथ बांध रखे थे, पैर पैर बांध रखे थे, पीट पीट कर मार डाला गया, लिंच कर दिया गया। उससे पहले नूह का हमने घटनाक्रम देखा ही था। मोनू मानेसर उससे पहले क्या करता था, बिट्टू बजरंगी क्या करता था। कर्नाटक में भी घटना आई, वेस्ट बंगाल से भी आई, मुंबई से भी आई। ये घटनाक्रम लगातार हमें देखने को मिलता है, मैं दिखाते भी हूँ। कौन मारा जा रहा है भाई इसमें? हिंदू मारा जा रहा है, मुसलमान मारा जा रहा है? नाच न जाने आंगन टेढ़ा, पीटोगे भी रोने भी नहीं दोगे, और आरोप भी जिसको पीट रहे हो, जिसको मारे उसी के ऊपर लगाओगे। है स्थिति बिल्कुल विपरीत, पर एडवांस में माहौल बना रहे हैं कि मुस्लिम समुदाय के लोग अपने अत्याचार को बयां करने लगे, उससे पहले ही तुम अपनी नफरत और झूठ का आडंबर चारों तरफ फैला दो कि देखिए अत्याचार तो हमारे पास हो, ऊपर हो रहा है, मुसलमानों के ऊपर नहीं हो रहा है। मुसलमान समुदाय के लोग अपने ऊपर हो रहे अत्याचार को उठाते भी हैं तो कह रहे हैं देखिए तो विक्टिम कार्ड खेलते हैं, इनका तो मनसा ही होता है, इनका तो तरीका ही शेड्यूल है कि पहले हिंदू समुदाय के लोगों को मार डालो और फिर तुम्हारे ऊपर हमला होने लगे, जिस तरह इजराइल हमला कर रहा है हमास के ऊपर, फिर विक्टिम कार्ड खेलने लग जाओ। ये तो इनका इंटरनेशनल रणनीति होती है, ये बाद में विक्टिम कार्ड खेलते हैं। <laughs> भाई साहब एग्जाम्पल सेट कर दिया हमारे देश ने, धर्म के नाम पर राजनीति कैसे करनी चाहिए। एक समय था जब महान पुरुष होते थे राजनीति में भी, जब वो बोलते थे तो पूरा का पूरा भीड़ उनके सामने, चाहे लाखों की संख्या में खड़ी हो, बैठी हो, तप्त रही हो गर्मी में, शब्दों में इतनी गहरी बातें होती थी कि लोग निरंतर उनको सुनते रहते थे, समाज को जोड़ने वाली बातें होती थी, देश को प्रगति के पथ पर आगे ले जाने वाली बातें होती थी। और आज समय ऐसा आ गया है कि चुने हुए लोग ही, खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, योगी आदित्यनाथ, भाई साहब बाबर की औलादों को पता नहीं क्या क्या कर देंगे, औरंगज़ेब की औलादों को क्या क्या कर देंगे, कन्हैया लाल हत्याकांड हो गया, साहू वाला हत्याकांड हो गया एमपी में, अभी मैं थोड़ी देर पहले खबर भी बता रहा था। ये तमाम चीज़ें इन्हीं चुने हुए लोगों के जो सबसे ऊंची सीढ़ी पर बैठे हैं, एक तो सूबे का सबसे बड़ा मुख्यमंत्री है, एक प्रधानमंत्री, एक गृह मंत्री है, ये लोग इस तरह की वाणी बोल रहे हैं और इनके पाले हुए ये तथाकथित हिंदू संगठन और ये धर्मगुरु ये कह रहे हैं कि हम तो ऐसे ही मारे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, यहाँ के लोग तो हथियार उठाएंगे नहीं, इनको तो जिहादियों के द्वारा मार खानी है, अपनी गर्दन कटवानी, इसलिए हम जा रहे हैं इजराइल, हमें वहाँ बसने की जगह दी जाए। तांडव काटना है, नहीं जाना। परमिशन के लिए किसने मना किया भाई? वीज़ा अप्लाई करो, इससे पहले कर देते, कौन मना कर रहा था, चले जाते। इजराइल क्यों जाओ, युगांडा चले जाओ, यूएसए चले जाओ, नेपाल चले जाओ, साउथ अफ्रीका चले जाओ, जहाँ तुम्हारा मन करे वहाँ चले जाओ। भाई साहब काम दिया गया है इनको कि लगातार नफरत परोसते रहो, माहौल बनाते रहो, नहीं तो भाई साहब लोगों को हकीकत समझ में आ जाएगी, धरातल के मुद्दों पर आवाज़ उठ जाएगी, कोई आंदोलन खड़ा हो जाएगा। ये रणनीति है। मणिपुर के ऊपर जब लोगों के सवाल ज़्यादा उठने लगे तो किस तरह से पूरे मुद्दे को एक तरफ मोड़ा गया था उस समय पर आपको पता होगा क्या क्या घटनाक्रम हुए थे भाई साहब। और आज जब सवाल पूछने वाले, संसद में बैठने वाले लोगों को ही नहीं छोड़ा जा रहा है, ना तो राहुल गांधी को छोड़ा इन्होंने, किस तरह से कोर्ट के चक्कर लगवाए, वो तो कोर्ट का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उनकी सांसदी बहाल कर दी। संजय सिंह कहाँ है भाई? महुआ मोइत्रा अडानी के ऊपर सवाल पूछती है, विपक्ष की सांसद, उनके साथ क्या हो रहा है, तस्वीरें वायरल कर, कर दी जा रही है, बहुत अनर्गल तरीके की बातें लिखकर। इनकी हिस्ट्री उठा लो, अंधभक्त अगर आप नहीं है ना तो भाई साहब आपका भी मन करेगा कि मैं इनको खींच खींच कर जूते मारूं। न तो हिंदू खतरे में है और न ही इनके द्वारा प्रदर्शित किए गए बातें सत्य हैं। इनकी कुर्सी खतरे में हो सकती है, इसलिए धरातल के मुद्दों पर लोग आवाज़ न उठाएं, इसलिए धर्म का डंबर चारों तरफ फैला दो। लगता क्या है, सब कुछ तो इनको मिलता ही है, हर जगह मंदिर है, बैठने के लिए जगह है, आराम से खाओ पियो सो, फॉर्च्यूनर गाड़ी में चलो, बढ़िया तेल भराओ, जहाँ मन करे वहाँ चलो। इजराइल के एम्बेसी में चले जाओ, युगांडा के एम्बेसी में चले जाओ, इंडोनेशिया के एम्बेसी में चले जाओ, थाईलैंड के एम्बेसी में चले जाओ, मर्जी है तुम्हारी, कहीं भी जा सकते हैं, कौन रोकने वाला है। आम साधु जो होते हैं उनको बेचारे का भिक्षा मांग मांग कर खाते हैं, अपने धर्म के मार्ग पर चलते हैं, उनके लिए तो साइकिल भी नहीं है चलने के लिए, पैरों में उनकी चप्पल भी नहीं होती, और ये भाई साहब अलग अलग स्वरूप में आकर पता नहीं क्या क्या बातें बोल रहे हैं। जब पेट भरा हो ना तब इसी तरह की इंसिडेंट ऑटोमेटिकली आ ही जाती हैं, और जब भूखा पेट हो, ये नहीं पता शाम को खाना मिलेगा नहीं मिलेगा, तो आदमी भागता है, फिर इस तरह की अनर्गल बातों की तरफ ध्यान देने का उनके ऊपर समय नहीं रहता।
हेट स्पीच के ऊपर जब तक लगाम लगेगी नहीं, इस देश में ऐसा ही तांडव होता रहेगा, कोई रोकने वाला नहीं है। जिस समाज की तुष्टिकरण की राजनीति आज तक हुई है वहीं पीछे गया है। पहले मुसलमान समुदाय के तुष्टिकरण की राजनीति हुई, मैं खुले कहता हूँ हुई है। राजनीति में जातिगत तुष्टिकरण हुई है और अब हिंदू तुष्टिकरण की राजनीति है। जिस समाज की तुष्टिकरण की राजनीति है वो पीछे जाता है। आज मुस्लिम समुदाय के लोगों को हिंदू समुदाय के लोगों से कंपेयर कर लीजिए, हर क्षेत्र में, आर्थिक दृष्टि से, शैक्षणिक क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत पीछे वो आज के दिन है। और आगे आने वाले समय में हिंदू तुष्टिकरण राजनीति के चलते चलते सारा हिंदू समाज पीछे जा रहा है। पीछे बहुत बहुत बड़ा आघात लगेगा जिस दिन ये धर्म का चश्मा उतरेगा ना आंखों की तरफ से। सोच लेना, याद कर लेना, ठेकेदारों के बहकाव में आ गए ना, घर उजाड़ देंगे भाई साहब, सच बता रहा हूँ, विचार करना। नमस्कार।